नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर और दोस्तो आज मेरा टॉपिक है कि लोग नेटर मार्केटिंग को क्यों छोड़ देते हैं क्यों निरास हो जाते हैं क्यों निगेटिव हो जाते हैं और कभी करते हैं समटाइम में कभी नहीं करते हैं और फिर एकदम स से मोटिवेट हो जाते हैं फिर करने लग जाते हैं फिर छोड़ देते हैं यह सबसे बड़ी problem हो रही है तो होता क्या है कि हम अपना presentation किसी को share करते हैं प्लान दिखाते हैं तो क्या होता है negativity आती लोग लोग मना कर देते हैं दोस्तो मना करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यह एक फीचर है इस इंडस्टी का फीचर है कि आपको ज़्यातर लोग मना करेंगे ही यह आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा इस इंडस्टी में कि आपको लोग ना करेंगे नो बोलेंगे क्योंकि नो मतलब है next opportunity next one है ना तो यहाँ पर आपको गवडाना नहीं है क्योंकि बहुत बड़ी जनसंक्या है बहुत बड़ी जनसंक्या और अभी हम इस peak point पर हैं कि यह industry बहुत तेजी से गिरो कर रही है है ना तो हमारे पास बहुत अच्छा बिकल्फ है और बहुत अच्छा टाइम है इंडिया में लगबग 20 साल हो चुके है और अभी यहाँ जो युवा है बहुत कुछ ढून रहा है उनके बड़े सपने है तो आपको यहाँ पर मौका मिलता है कि आप अपने ड्रीम पूरा कर सकते हैं और लाखो करूर लोगों के ड्रीम को पूरा करवा सकते हैं तो घवडाईए नहीं और कोई नो बोले तो उनको बोलिए ठैंक्यू सो मच है ना यहाँ पर बहुत बड़ी यंसंग क्या है और पूरे वर्ल्ड की बात करता हूं मैं पूरे वर्ल्ड में आप प्लान दिखा सकते हैं आज डिजिटल मार्केटिंग के द्वारा आप पूरे वर्ल्ड में नेटर मार्केटिंग को फैला सकते हैं और लगबग लगओ पूरे वर्ल्ड में नेटर मार्केटिंग हो रही है आप सोशल मीडिया पे जाईए, डिजिटल हो जाईए, कोई प्रॉब्लम नहीं है जातर लोग आपको ना बोलेंगे, ये आप मानके चलिए आपको उन लोगों के साथ काम करना है जो आपको हाँ बोलेंगे जब आपकी knowledge बड़े आएगी, जब आपका confidence बड़े आएगा तो आपको वो लोग हाँ भी बोलेंगे और कुछ लोग आपके साथ चलेंगे लीडर हमेशा अकीला चलता है, फिर लोग उसको follow करते हैं तो मेरी सुब कामना है आपके साथ है, मुझे support करने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें और जदा जदा लोगों को share करें, thank you so much